Hello dear students, welcome in this video. आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं D.A.V Class-7 का साइंस चैप्टर नंबर 2। तो चैप्टर नंबर 2 का कुछ पार्ट मैं पढ़ा चुकी हूँ और जो मैं पढ़ा चुकी हूँ उसका, उसका वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। आज हम इसका आगे का शुरू करेंगे जहाँ से हमें पढ़ना है। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है वो क्या है, माउथ एंड बकल कैविटी। इससे पहले का मैं पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। तो आइए आज हम इसका शुरू करते हैं माउथ एंड बकल कैविटी से। In humans the food is taken through the mouth from where it goes into the buccal cavity. यानी कि हम जो ह्यूमंस हैं उनमें फूड जो है वो कहाँ, माउथ के थ्रू से बकल कैविटी में जाता है। किसके थ्रू से? माउथ के थ्रू से, मुंह से हम लोग खाते हैं तो उसके थ्रू से बकल कैविटी में जाता है। Our buccal cavity contains the teeth and the tongue. और हमारे बकल कैविटी में क्या होते हैं, टीथ होते हैं और टंग होते हैं। हमारा जो जैसे कि फ्रंट का जो माउथ है वो माउथ कहलाए, उसके अंदर जो है जहाँ पे हम खाना को चबाते हैं, जहाँ पे दांत होता है, टंग होता है, उसे हम बकल कैविटी कहते हैं। तो उस बकल कैविटी में क्या होता है, टीथ होता है और टंग होता है। The salivary glands present here release saliva into the buccal cavity. और यहीं पे सेलिवरी ग्लैंड भी होता है जो कि बकल कैविटी में जो फूड आता है उस पर सेलिवा रिलीज करता है। तो आइए देखते हैं activity number 1। Chew a piece of bread for 3-4 minutes, note the change in taste as you chew it. तो कुछ एक ब्रेड का पीस लीजिए, रोटी का टुकड़ा लीजिए, उसको 3 से 4 मिनट तक आप चबाते रहिए मुंह में, उसको अंदर मत निकलिए, बस चबाते रहिए। तो उसके टेस्ट में क्या चेंजेस आते हैं इसको आप नोट करिए। Describe the observed change in taste, why is there a change in taste. इसके बाद इसको डिस्क्राइब करिए कि इसमें क्या चेंज आया है और ऐसा चेंज क्यों आया है। The saliva contains digestive juices. Saliva में क्या होता है, डाइजेस्टिव जूसेस होता है। That break down starch to form sugar, जो कि क्या करता है, स्टार्च को शुगर में कन्वर्ट कर देता है ब्रेक डाउन करके। हैंस ए स्टार्ची सब्सटेंस, तो जो स्टार्ची सब्सटेंस होता है जो कि टेस्टलेस होता है, जो हम पहले ब्रेड खाते हैं वो, उसको जब बहुत देर तक चबाते रहते हैं तो ये सलीवा होता है, डाइजेस्टिव जूसेस जो होते हैं, इसके कारण से क्या होता है, जो स्टार्च होता है वो शुगर में कन्वर्ट हो जाता है, जिससे फिर क्या होता है, जो हमने, हम उसको कुछ देर तक चबाते हैं तो उसके बाद जो उसका टेस्ट होता है वो स्वीट हो जाता है, मीठा लगने लगता है थोड़ा। द टीथ, नेक्स्ट टॉपिक हमारा है teeth. Teeth are rooted in the socket of the bones of the jaw. यानी कि हमारे जॉ के जो बोन्स है उसमें एक सॉकेट की तरह वो रूटेड है, मतलब कि जड़े हुए हैं बिल्कुल अंदर तक जड़ों से, ठीक है। These are covered by a white strong shiny protective material called the enamel. और ये जो टीथ होते हैं जो जॉ में बिल्कुल रूटेड है, जड़े हुए हैं, वे क्या है, वाइ-, ये वाइट कलर का स्ट्रॉन्ग और शाइनी मटेरियल से जो है वो प्रोटेक्टेड है, जिसे क्या कहा जाता है, इनेमल कहा जाता है। वाइट कलर का इसके ऊपर एक कवर टाइप का लगा हुआ है जिस जो कि बहुत ही शाइनी होता है और ये एक प्रोटेक्टिव मटेरियल होता है और इसे हम इनेमल कहते हैं। Teeth help in cutting, tearing and grinding food. दांतों से हम, दांतों से दांत जो होते हैं हमारे वो हमें कट करने में, फूड को टीयर करने में, फाड़ने में और ग्राइंड करने यानी पीसने में हेल्प करते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे टीथ का जो है वो डायग्राम बनाया हुआ है। तो इसमें कितने कितने फोर टाइप्स के टीथ हैं उन्हें दिखाया गया है। देखिए जो फ्रंट वाले फोर टीथ होते हैं इन्हें हम इंसीजर्स कहते हैं, ये काटने के काम आते हैं। उसके बाद जो होते हैं ये कैनाइंस होते हैं जो थोड़े से नोकीले नोकीले शेप में इस शेप में रहते हैं, तो वो भी हमें कुछ जो फूड है उसको फाड़ने में तोड़ने में काम आते हैं। उसके बाद होते हैं ये हमारे मोलर्स और उसके बाद सबसे पीछे वाले होते हैं, सॉरी उस कैनाइंस के बाद प्री मोलर्स और उसके बाद सबसे पीछे वाले जो होते हैं वो मोलर्स होते हैं। इन तो इनका यूज़ हम खाने को पीसने में, उसको चबाने में करते हैं। Adult humans typically have thirty two teeth, sixteen in upper jaw and sixteen in the lower jaw that fit together and help them to chew food. तो जो एक एडल्ट ह्यूमन होता है उसके टाइप कितने टीथ होते हैं, thirty two, thirty two teeth होते हैं। सिक्सटीन ऊपर के जॉ में होते हैं, देखिए यहाँ पिक्चर में दिखाया, डायग्राम में दिखाया गया है। तो ये थर्टी सिक्सटीन जो है सो नीचे होते हैं और इसी तरह से सिक्सटीन ऊपर में होते हैं। और ये एक दूसरे में बिल्कुल क्या होते हैं, बिल्कुल आपस में फिट होते हैं। ऐसे नहीं कि ए, ए ऊपर वाला जॉ जो है सो इधर इधर घिसक गया, आगे वाला इधर, एक दूसरे पे दांते दांत जो होते हैं वो बिल्कुल फिट होते हैं और ये हमारे हमें फूड को च्यू करने में हेल्प करते हैं, चबाने में हेल्प करते हैं। Humans develop two sets of teeth during their life. Human की लाइफ में दो सेट दांत निकलते हैं, दो बार दांत निकलते हैं। The first set of teeth are twenty small teeth, also known as baby teeth और मिल्क टीथ। तो जो पहला सेट होता है दांतों का वो बीस दांत, उसमें बीस दांत निकलते हैं, जिसे हम बेबी टीथ या मिल्क टीथ के नाम से भी जानते हैं। They start appearing above the gum line when a baby is six और सेवन मंथ्स ओल्ड। जब कोई बच्चा सिक्स या सेवन मंथ का हो जाता है तो उसके बाद जो है ये उसके गम लाइन पे यानी कि जब मसूड़े पे दिखने शुरू हो जाते हैं, निकलने शुरू हो जाते हैं। बाद by the time a child is around six years old, उसके बाद जब दोबारा बच्चा लगभग सिक्स ईयर्स का हो जाता है तो उसके बाद फिर जो उसका है second set of thirty two larger teeth, यानी थर्टी टू बड़े दांतों का जो सेट होता है वो निकलने शुरू हो जाते हैं और उसे हम परमानेंट टीथ कहते हैं। और ये जो होते हैं और जो मिल्क टीथ होते हैं उसी की जगह पे रिप्लेस होकर के, यानी कि वो मिल्क टीथ टूटते हैं और उसी की जगह पे ये निकलते हैं। तो आप कहिएगा मिल्क टीथ जो होते हैं वो तो ट्वेंटी होते हैं, तो उसी की जगह पे निकलते हैं तो ट्वेंटी ही निकलने चाहिए, लेकिन कुछ पीछे में और बढ़ जाते हैं, जैसे टू इधर टू इधर, फिर टू ऊपर और टू ऊपर, इस तरह करके।
तो ट्वेंटी तो उसी जगह पे निकलेंगे, बाकी जो है वो फोर टीथ और एक्स्ट्रा में हो जाते हैं, ठीक है। सॉरी सॉरी मतलब ट्वेंटी तो उसी जगह पे होते हैं और बाकी जो एक्स्ट्रा होते हैं वो और उसके पीछे निकलते हैं, जो हमारी जॉ वाले होते हैं, मोलर होते हैं वो, ठीक है। Human have four different types of teeth that perform different functions. Human के चार तरह के दांत होते हैं जो अलग अलग तरह के परफॉर्म करने के लिए होते हैं, अलग अलग यूज़ के लिए होते हैं। फर्स्ट क्या है, अभी मैंने बताया था आपको जब डायग्राम में दिखा रही थी आपको, तो पहला हमारा है इंसीजर्स, जो फूड को कट करने में यूज़ किया जाता है। सेकंड हमारा कैनाइंस है, जो कि फूड को टीयर करने में यूज़ किया जाता है। थर्ड हमारा प्री मोलर्स होते हैं, जो कि फूड को ग्राइंड करने में यूज़ करते हैं। और फोर्थ हमारा मोलर्स होता है, जो इसका भी यूज़ हम फूड को ग्राइंड करने में यूज़ करते हैं। आइए देखते हैं do you know enamel is the hardest substance in the human body and covers the outer portion of the teeth. Enamel जो होता है वो हमारा ह्यूमन बॉडी का सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है, सबसे कठोर, और ये हमारे जो दांत होते हैं उसका आउटर पोर्शन होता है, उसको कवर किए हुए होता है। अभी हमने पढ़ा था कुछ देर पहले ही। It is made up of minerals, salts and keratin. तो ये जो इनेमल होता है ये क्या चीज़ से बनाता है? मिनरल साल्ट यानी कि कैल्शियम और मैग्नीशियम और केराटिन यानी कि प्रोटीन से बना होता है। It can withstand quite high pressures. और ये जो होता है तो ये जो होता है ये बहुत ही हाई प्रेशर को भी सहन कर सकता है। नेक्स्ट हमारा है tongue. The tongue tongue is a muscular organ attach to the floor of the buccal cavity. Tongue एक मस्कुलर ऑर्गन है, यानी मसल्स का बना हुआ है, इसमें बोन्स नहीं होते हैं और ये जो हमारे बकल कैविटी के फ्लोर से अटैच किया हुआ रहता है। It is free to move at its front end where it can move in all directions. और ये जो यहाँ बकल कैविटी से हमारा अटैच होता है और ये जो है क्या है, चारों ओर किसी भी डायरेक्शन में फ्रीली जो है वो मूव कर सकता है। The tongue helps in mixing up of saliva with food. Tongue जो है फूड में सलीवा को मिक्स करने में हेल्प करता है। It also helps in swallowing food. और ये फूड को स्वेलो करने में, निगलने में भी हेल्प करता है। तो ये टंग का क्या फंक्शन हो गया, ये टंग का क्या काम हो गया, तो हम देखा, हमने क्या देखा, टंग के दो तरह के काम हैं। पहला काम क्या है कि ये फूड में सलीवा को मिक्स कर रहा है और दूसरा काम क्या है, ये फूड को निगलने में भी हेल्प कर रहा है। अब इसमें कितने प्रकार के टेस्ट बड्स होते हैं देखते हैं। It has four types of taste buds. इसमें फोर टाइप के टेस्ट बड्स होते हैं जो कि हमें अलग अलग तरह के टेस्ट को जो है सो जानने में हेल्प करते हैं। जैसे कि which help us to know about the sweet, sour, bitter and salty taste associated with different types of items in our food. तो हमारे फूड्स में जो डिफरेंट टाइप्स के आइटम्स में जो अलग अलग तरह के टेस्ट होते हैं उन्हें हमें ये जानने में हेल्प करता है। देखिए यहाँ डायग्राम में दिखाया गया है जो हमारा फ्रंट जो है टीथ का जो फ्रंट वाला पार्ट है वहाँ से हमें स्वीट का फील होता है, इधर साइड में देखिए हमारा साल्टी है, उसके ऊपर थोड़ा सा साइड में जाइए तो सावर है और फिर सबसे ऊपर वाले में बिटर है। तो इस ये जो टंग का डायग्राम है इसको आप लोग बनाएं और इसको भी लर्न करें ताकि आप बिना देखे बना सकें, इसको इसके अलग इसका जो है सो लेबल कर सकें इसके नेम को। नेक्स्ट हमारा है do you know tongue is a busy organ. अब देखिए टंग क्या है, एक बिजी ऑर्गन है, मतलब हमेशा बहुत बिजी रहता है। The tongue serves as an organ of taste with taste bud secretes over its surface. तो टंग जो है, तो टंग्स क्या है, एक टेस्ट वाला ऑर्गन है जिससे हम कोई भी चीज़ को टेस्ट करते हैं और इसके जो इसका जो सरफेस है उस पर अलग अलग तरह के टेस्ट बड्स जो हैं वो फैले हुए हैं। During chewing the tongue holds the food against the teeth. चबाते समय जो है हमारे जो हमारा जो टंग है वो खाने को होल्ड करके रखता है और दांतों के साइड में जाने में, ठीक है। इन स्वेलोइंग और निगलते निगलते समय it moves the food back into the buccal cavity. और जब हम निगलते हैं तो ये टंग ही है जो फूड को पुश करके हमें हमारे फूड को पीछे की ओर धकेलता है और बकल कैविटी से फिर आगे वो जाता है। And then into the oesophagus when the pressure of the tongue closes the opening of the trachea और विंड पाइप। तो उसके बाद जो ये टंग है ये जो फूड को पुश करता है पीछे की ओर, तो ये क्या करता है, जो ओइसोफेगस होता है यानी कि जो विंड पाइप होता है उसको क्लोज करता है, तो क्या करता है फूड जो वापस नहीं आता और आगे नीचे फूड पाइप में चला जाता है। नेक्स्ट हमारा है activity number two, take some water that has been obtained after boiling rice. माने कुछ मतलब कि कोई जब चावल बॉयल हो रहा है उसके बाद जो पानी उसका निकलता है तो वैसा कुछ वाटर लीजिए आप। This water has some starch dissolve in it. और इस पानी में क्या होता है कि कुछ स्टार्च भी डिजॉल्व हो जाते हैं क्योंकि वो जो बॉयल किया हुआ रहता है। तो add two three drops of this water to four glass bowls. यानी और इस ये जो वाटर लिए इसके दो तीन ड्रॉप्स जो है फोर ग्लास बाउल्स लीजिए और उसमें डालिए और उसके बाद क्या करना है उसमें उन सारे बाउल्स में लेबल करना है उनके नाम A B C and D. Add a teaspoon full of plain water to each glass. और हर ग्लास में एक चम्मच प्लेन वाटर डालना है। Now add a teaspoon full of your saliva to bowl A. और उसके बाद क्या करना है, बाउल बी जो है उसमें अब एक चम्मच जो है सो आपको अपना सलीवा डालना है। सलीवा यानी कि लार जो होता है वही सलीवा होता है। Heat another teaspoon of your saliva over a flame for about twenty seconds and add this to bowl C. और उसके बाद फिर बाउल सी में हमें क्या करना है, उसमें भी एक चम्मच सलीवा लेना है लेकिन उसको ट्वेंटी सेकेंड के लिए गर्म कर लेना है, उसके बाद उसमें मिक्स करना है। After about ten minutes add four five drops of iodine in each bowl except bowl D. यानी कि फोर फाइव मिनट के बाद क्या करना है कि बाउल डी को छोड़कर सभी में चार से पाँच ड्रॉप जो है वो आयोडीन का डालना है। Tabulate your observation in the following table. उसके बाद ये जो नीचे दिया गया टेबल है इसमें आप उसको ऑब्जर्व करके लिखिए। तो देखिए हमने क्या किया था, क्या क्या बताया गया था करने के लिए, उसको ऑब्जर्व करते हैं। Quantity of water with starch, A में हमने डाला था, हाँ। क्वांटिटी ऑफ सेलिवा, ए में हमने डाला था, नहीं डाला था। तो देखिए इसको एक बार देखते हैं। देखिए हमने ये चार बाउल्स लिए थे ग्लास के, तो सब में हमने क्या डाला था, स्टार वाला वा-, वाटर जो था, राइस वाला स्टार्च, उसमें क्या था, स्टार्च था, तो वो वाटर डाला था। अब हमने क्या था, ए में देखिए सलीवा डाला है, नहीं डाला था। बी में हमने सलीवा डाला था, सी में भी डाला था और डी में नहीं डाला था। अब हमने क्या किया था, फिर इन तीनों में आयोडीन के ड्रॉप्स डाले थे और इसमें नहीं डाला था डी में। तो इसमें क्या होगा, ये जो स्टार्च है तो इसमें जब आयोडीन का ड्रॉप डाला तो इसमें क्या हो गया, ये इसका कलर चेंज हो जाएगा हमारा, कैसा हो जाएगा, ब्लू या फिर ब्लैक हो जाएगा, ब्लू या ब्लैक में चेंज हो जाएगा। और जो बी है तो बी में तो स्टार्च है, लेकिन उसमें जब सलीवा डाला गया तो वो स्टार्च को क्या किया, शुगर में कन्वर्ट कर दिया। तो इसमें क्या होगा, शुगर में जब कन्वर्ट हो गया तो इसका कलर में चेंज नहीं होगा, इसमें नो होगा। नेक्स्ट हमारा सी है, तो सी में क्या था कि सी में स्टार्च था, सलीवा भी था, लेकिन जो सलीवा हमने डाला वो क्या था, वो गर्म करके डाला था, तो इसके कारण क्या था, वो जो उसकी जो प्रॉपर्टीज़ थी वो लॉस हो गई, उसकी प्रॉपर्टीज़ ख़त्म हो गई, उसमें उसका वो जो है क्या किया, स्टार्च को आप शुगर में कन्वर्ट नहीं कर सकता था क्योंकि उसको गर्म कर दिया गया था। तो इसलिए इसका भी जो है आयोडीन ड्रॉप डालने पे कलर क्या हो जाएगा, चेंज होकर के ब्लू या ब्लैक हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा डी था, ये स्टार्च था, लेकिन इसमें क्या किया हमने, आयोडीन की ड्रॉप नहीं डाली, तो इसलिए क्या होगा, इसमें भी कोई कलर में चेंजेस नहीं होंगे। ठीक है, ये हमारा एक्टिविटी हो गया कंप्लीट। नेक्स्ट अब हम देखते हैं द फूड पाइप और ऑयसोफेगस के बारे में। The food pipe is a long, narrow and muscular tube that connects the buccal cavity to the stomach. जो हमारी फूड कैविटी है ये क्या है, एक लंबा सा पतला सा मस्कुलर ट्यूब है, यानी कि मसल से बना हुआ ट्यूब पाइप की तरह है, जो कि हमारे बकल कैविटी से लेकर के हमारे स्टमक तक कनेक्ट रहता है। Food that has been chewed in mouth is pushed down into the oesophagus. जब फूड को हम कोई माउथ में च्यू करते हैं, चबाते हैं, तो उसके बाद ये पुश करके कहाँ दिए, नीचे की ओर ऑयसोफेगस में धकेल दिया जाता है, गिरा दिया जाता है। From here on the onward movement of the food is due to the movement of the muscles present in the wall of the oesophagus. और ये क्यों होता है कि ये जो ऑयसोफेगस होता है उसके जो मसल्स के जो मूवमेंट होते हैं उसके कारण से ये क्या होता है, आगे बढ़ता जाता है। Do you know epiglottis is a flap like structure present at the top of the wind pipe. It closes the wind pipe when we swallow food and prevents the food from entering our lungs. तो ये क्या होता है, जैसे कि फूड पाइप हमारा होता है ऐसे करके ऐसे, तो क्या होता है ये जैसे कि यहाँ पे फैला और पिचका, तो इससे क्या होता है जब हम ये ये जो देखिए यहाँ पे डायग्राम में दिखाया गया, यहाँ थोड़ा फैल गया फिर यहाँ पिचक गया, इससे क्या होता है ये एक फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर होता है जिससे क्या विंड पाइप में जो क्या होता है जब फूड हमारा जो होता है वो यहाँ आता है, फैलता है, उसके बाद इसको दबा के फिर ये नीचे चला जाता है, तो ये दोबारा वापस नहीं आता है और इस तरह ये आगे बढ़ता चला जाता है। नेक्स्ट हमारा द स्टमक है। The stomach is the widest part of the alimentary canal. Alimentary canal का सबसे वाइडेस्ट पार्ट है, सबसे चौड़ा पार्ट है। It is a thick walled like muscular organ. ये क्या है, एक बहुत इसका वॉल कैसा है, थिक वॉल्ड है। It receives food from the oesophagus and passes is passes it into the small intestine. तो इसमें जब जो फूड जो है ओसोफेगस से आता है वो यहाँ स्टमक में आता है, उसके बाद ये स्टमक जो है इसको स्मॉल इंटेस्टाइन में पास कर देता है, आगे बढ़ा देता है। The inner lining of the stomach secretes gastric juices which have mucus, hydrochloric acid and enzymes present in them. तो जो स्टमक होता है तो इसमें खाली सिर्फ क्या होता है कि ओसोफेगस से फूड आता है स्टमक में और उसके बाद स्टमक उसको स्मॉल इंटेस्टाइन में ट्रांसफ़र ही नहीं करता है, बल्कि उसमें जब आता है स्टमक में तो क्या होता है यहाँ पे बहुत सारे गैस्ट्रिक जूसेज होते हैं जैसे कि म्यूकस, हाइड्रोक्लोरिक एसिड और एंजाइम्स जो कि डाइजेशन में हेल्प करते हैं। तो ये सब आकर के यहाँ पर इस पर मिक्स होते हैं। उसके बाद ये जो है वो कहाँ चला जाता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है। Mucus protects the line inner lining of the stomach. तो म्यूकस क्या करता है, स्टमक का जो इनर लाइनिंग होता है उसको प्रोटेक्ट करता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड किल्स बैक्टीरिया, और हाइड्रोक्लोरिक क्लोरिक एसिड का काम क्या होता है, अगर फूड में कोई जैसे बैक्टीरिया रहा तो उसको किल करता है। It also provides the acidic medium needed for digestion of food. और ये क्या करता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो क्या करता है, एसिडिक मीडियम भी प्रोवाइड करता है जो कि डाइजेशन में हेल्प करता है, उस डाइजेशन में उसकी ज़रूरत पड़ती है। By the enzymes in the stomach, और एंजाइम के द्वारा भी फूड को जो क्या होता है डाइजेशन में हेल्प मिलती है। The enzymes in the stomach break down proteins to simpler substance like amino acids. तो जो एंजाइम्स होते हैं वो स्टमक में क्या करते हैं, जो प्रोटीन्स होते हैं उनको ब्रेक डाउन करके सिंपलर सब्सटेंस में चेंज करते हैं। तो वो जो ब्रेक डाउन करते हैं सिंपलर सब्सटेंस में तो वो क्या होता है कि एमिनो एसिड्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। डू यू नो, तो यहाँ पे देखिए एक छोटी सी स्टोरी दी हुई है, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। Do you know stomach with a hole, यानी कि स्टमक में एक hole. On June six eighteen twenty two a person named Alexis Saint Martin was accidentally shot in the stomach. तो एक पर्सन होते हैं एलेक्सिस नाम के, मार्टिन नाम के, तो वो क्या होते हैं, उनको कहीं पे जो है कोई एक्सीडेंटली कहीं पे गोली लग जाती है, तो वो गोली कहाँ लगती है, उनके स्टमक में लग जाती है। तो उसके बाद वो जाते हैं डॉक्टर के पास, तो doctor Beaumont treated his wound. Doctor जो ब्यूमोंट होते हैं वो उनका ट्रीट करते हैं। डिस्पाइट हिज बेस्ट एफर्ट्स, वो अपनी पूरी अच्छी से अच्छी कोशिश करते हैं। Doctor Beaumont could not close the hole in his stomach that never fully healed. तो वो तो करते हैं, लेकिन उसके बाद भी जो है उनके जो स्टमक में जो एक होल था वो पूरी तरह से क्या होता है कि ठीक नहीं कर पाते हैं, पूरी तरह से वो बंद नहीं कर पाते हैं और उसमें एक होल रह जाता है। Doctor Beaumont recognise that he had in Saint Martin the unique opportunity to observe digestive process. तो वो क्या पता लगाते हैं कि ये जो मार्टिन है तो इससे उनको क्या एक बहुत ही यूनिक अपॉर्चुनिटी मिला कि वो डाइजेस्टिव प्रोसेस को समझ सकें उस होल से देख करके कि कैसे फूड उसके पेट में डाइजेस्ट होता है। He began to perform experiments on digestion in the stomach of Martin. उसके बाद उन्होंने मार्टिन के जो स्टमक में जो डाइजेशन का प्रोसेस था उस पर एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर दिया। Most of this experiments were conducted by tying a piece of food to a string and inserted it through the hole into Martin's stomach. तो ज़्यादातर टाइम एक्सपेरिमेंट्स में उन्होंने क्या किया कि एक फूड लिया, फूड का पीस, उसको बांध करके उसके पेट के अंदर डाल दिया और उसको देखा कि वो किस तरह से डाइजेस्ट हो रहे हैं। एवरी फ्यू आवर, हर कुछ घंटों के बाद doctor Beaumont would remove the food and observe how well it had been digested. तो हर कुछ घंटों के बाद जो डॉक्टर ब्यूमोंट थे वो क्या करते थे, उस फूड को रिमूव करते थे, बाहर निकालते थे और उसको एब्जॉर्ब करते थे कि वो किस तरह से डाइजेस्ट हो रहा है। Doctor Beaumont also extracted a sample of gastric acid, digestive juices from Martin's stomach for analysis. तो वो क्या, उन्होंने जब देखा कि उसके अंदर पेट में डालते थे खाना और फिर उसको निकाल करके देखते थे कि वो किस तरह से डाइजेस्ट हो रहा है, और उसके बाद उन्होंने उसके पेट, उसके जो स्टमक था उसमें से कुछ गैस्ट्रिक एसिड्स भी निकाले, ये उस पर एक्सपेरिमेंट करने के लिए कि जो है वो कैसे खाना फूड जो है डाइजेस्ट होता है। He also used samples of this stomach acid to digest bites of foods in cups. उसके बाद जो उन्होंने वो डाइजेस्टेड जूस निकाले गैस्ट्रिक एसिड वाले, उसको एक कप में कुछ फूड्स के ऊपर डाल करके एक्सपेरिमेंट भी किया कि वो कैसे फूड जो है वो डाइजेस्ट हो रहा है। This led to the important discovery that the stomach acid help to digest the food into simple and soluble nutrients that the stomach can use. तो इससे एक बहुत ही बड़ी डिस्कवरी हुई, खोज हुई कि जो हमारे स्टमक में जो एसिड्स हैं, डाइजेस्टिव जूस एसिड्स हैं, वो जो डाइजेस्ट, वो फूड को क्या करते हैं, डाइजेस्ट करने में हेल्प करते हैं, फूड को सिंपल और सॉल्यूबल फॉर्म में बनाते हैं और उसके बाद स्टमक उसको यूज़ करता है। It was thus realised that digestion is primarily in chemical process and not a mechanical one. तो इससे ये बात जो है सो समझ में आ गई कि जो डाइजेशन है वो क्या है, एक केमिकल प्रोसेस है, ना कि मैकेनिकल।
अब हम देखते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में। तो हमने पढ़ा माउथ एंड बकल कैविटी के बारे में, उसमें टंग के बारे में पढ़ा, फूड पाइप के बारे में पढ़ा, स्टमक के बारे में पढ़ा। अब हम पढ़ते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में। तो वीडियो यहाँ पे काफ़ी लंबी हो गई है, इसको हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। आज के लिए यहीं तक करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.